तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Desi Indian recipes चैनल पर। एक बार फिर हम आ गए हैं एक नई रेसिपी लेकर। तो दोस्तों, anupama serial तो आपने ज़रूर देखा होगा। हम भी एक दिन वो, वो सीरियल देख रहे थे, उसमें anupama अपने यूट्यूब चैनल के लिए एक काठियावाड़ी रेसिपी बनाती है जो मुझे बहुत ही अच्छी लगी। तो लगा क्यों ना इसे ट्राई किया जाए। फिर सोचा क्यों ना हम अपने दर्शकों के लिए भी ये रेसिपी दिखाएं। तो आज हम लेके आए हैं anupama serial में दिखाई जाने वाली काठियावाड़ी रेसिपी, जिसका नाम है काठियावाड़ी रजवाड़ी dhokli nu shaak। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और हाँ, वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है तो वीडियो पूरा देखिएगा दोस्तों। और आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो दोस्तों, इस रेसिपी को बनाने के लिए हम लेंगे बेसन एक कप, इसमें डालेंगे हम एक चम्मच कस्तूरी लाल मिर्च, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच नमक, आधा चम्मच अदरक पेस्ट, एक चम्मच बारीक कटी हरी मिर्च। तब इसको हम मिलाएंगे। इसमें डालेंगे हम एक कप बटर मिल्क। अब हम इनका एक पेस्ट बना लेंगे। एक कप बेसन में हमें डालना है ढाई कप बटर मिल्क। अब हम इसे मिला लेंगे। फिर साथ में डालेंगे डेढ़ कप पानी। इसको कर लेंगे हम अच्छे से मिक्स। इसका कर लेंगे गोल तैयार। दोस्तों, अब एक कढ़ाई में लेंगे एक चम्मच तेल और इसे कर लेंगे हम अपनी कढ़ाई को ग्रीस। अब इसमें डालेंगे हम हमारे तैयार किए हुए बेसन के गोल को। अब गैस चलाकर इसे कर लेंगे हम अच्छे से कुक। इसे लगातार चलाते रहना है दोस्तों। धीरे धीरे बेसन गाढ़ा होने लगेगा। जब ये कुक हो जाएगा तो तेल छोड़ देगा। तो दोस्तों, हमारा बेसन हो चुका है कुक। अब इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे हम किसी ऑयल लगे हुए बर्तन में। अब इसे नॉर्मल टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो दोस्तों, जब तक हम बनाएंगे हमारी ग्रेवी, इसके लिए हम एक कढ़ाई में लेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। इसमें डालेंगे हम एक चम्मच जीरा, साथ में डालेंगे थोड़े से खड़े मसाले जैसे काली मिर्च, लौंग, चक्री फूल, बड़ी इलायची व तेज़पत्ता। इसमें डालेंगे हम एक चम्मच लहसुन जो हमने क्रश किया हुआ है और ये हमने पूरा बंच लिया हुआ है। इसमें डालेंगे हम हरी मिर्च, एक चम्मच अदरक। इसमें डालेंगे हम चॉप किए हुए प्याज। अब प्याज व मसालों को पका लेंगे। प्याज को ट्रांसपेरेंट होने तक पकाएंगे दोस्तों। इसमें हम चॉप किए चॉप किया हुआ टमाटर। अब इसमें डालेंगे हम हमारे सूखे मसाले जैसे आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच कस्तूरी लाल मिर्च, एक चम्मच नमक।
इनको हम थोड़ा सा कुक कर लेंगे ताकि मसाले पक जाएं। तो हमारी ग्रेवी तैयार है दोस्तों। इसमें डालेंगे हम एक चम्मच भुना हुआ बेसन ग्रेवी को थिक रखने के लिए। आप इसमें सत्तू पाउडर भी डाल सकते हैं। इसमें डालेंगे हम हरा धनिया, साथ में डाल देंगे थोड़ा सा पानी। पानी की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। आपको ग्रेवी जितनी थिक चाहिए आप उस अनुसार पानी डाल सकते हैं। तो दोस्तों हमारे ढोकलों ने छोड़ दिया है तेल। अब इसे एक प्लेट में उल्टा देंगे और इसकी हम कटिंग कर लेंगे। तो दोस्तों हमने इनको कट कर लिया है और ग्रेवी भी हमारी तैयार है। तो अब हम इनको डाल देंगे हमारी ग्रेवी में और इनको करेंगे अच्छे से मिक्स। वह एक मिनट के लिए कुक कर लेंगे, ज़्यादा नहीं करना क्योंकि ऑलरेडी कुक किए हुए हैं। तो दोस्तों हमारी रेसिपी है तैयार। अब इसे गार्निश करेंगे हम नींबू की स्लाइस और प्याज से। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। आपके कमेंट का हमें बेसब्री से इंतज़ार रहेगा दोस्तों। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।